इसमें कोई सक नहीं कि जिला दिन दूनी राज चोगुनी तरक्की कर रहा है कुछ सालों पहले जिले में बड़ी-बड़ी इमारते कम देखी जाती थी किन्तु पिछले एक दसक में जिस रफ्तार से गोटा में बड़ी-बड़ी इमारत के निर्मान का दोर चला है इससे जिले की तरक्की साप नजरा गई है किन्तु मानक को ताक पर रखकर यदी इमारतों का निर्मान किया जाए तो निस्सित रूप से ऐसे बहुमंजिला इमारतों से आस परोस में खौप पसर सकता है अब जो हम आपको जिस बिल्डिंग की तस्वीर दिखाने जा रहे हैं या कहीं दूर का नहीं बलकि गोटा जिला मुख्याले के गायतरी नगर में नगर भवन के सामने का है जहां वीते कुछ महिनों से एक नीजी बिल्डिंग निर्मान का कार किया जा रहा है तस्वीरों में देखने से साब पता चलता है कि बिल्डिंग निर्मान का सारा कार समापती की ओर है किन्तु क्या इस इमारत के निर्मान से पहले नियमों को और इंजीनियर की सला ली गई थी अगर ली गई थी तो बिल्डिंग के ग्राउन फ्लोर का पिलर अचानक फट कैसे गया पिलर के अचानक फट जाने से काम कर रहे मज़दूरों के बीच अफरा तफरी मज गई जिससे की आज पास रहने वाले लोगों ने काफी चिंता जाहिर की है पडोसियों की माने तो नियम को कहीं न कहीं ताग पर रखकर इस बहु मंजिला इमारत को खाड़ा किया गया है आपको बताते चले यह बिल्डिंग जिसका है वह खुद एक स्क्यूटिव इंजिनियर है बाबजुद इतनी बड़ी मिस्टेक कैसे हो सकती है पडोसियों ने कहा कि जब से बिल्डिंग निर्मान का कारे किया जा रहा है तब से ही हमें दी जा रही इस पतले पतले पीलर से डर लग रहा था और आज पीलर के फट जाने से बिल्डिंग के गिरने का खत्रा चा गया है भायवीत महलेवासियों ने जिला परसासन से बिल्डिंग के निर्मान में बरती गई ओनियमित्ता और इस्तिमाल किये गई मेटेरियल के जाज करने एवं बिल्डिंग को धुर्ट किये जाने की मांगी है सुनिए क्या कहते हैं महलेवासि आपने बाद की जिनका धह रही है उनसे बात की आपने उनका उनसे को संपर्किनि नहीं है ठिकदार भी था वह भागा हुआ है ठीक है लेवरस अब डर से उतर यह नीचे जैसे जो फिलर फटा आवाज किया चर-चर इस दिवाल भी खिच लिया थो आशाब देखा जा इसको और हमने जब बोलने कोशिस किया तें लोग सब अपना अपना दे रहा है कि नहीं इसे करते हैं इतनी उच्छी विल्डिंग है काम का देखरें कौन कर रहे हैं काम का देखरें जो मंगाली मिस्तरी है वही ठीक दार है वही ठीका लिया है